दोस्तों सी टेट का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है और आप लोगों की तैयारी भी बहुत ज़्यादा फास्ट चल रही है और आप लोगों ने तैयारी अच्छे से कर रखी है। लेकिन दोस्तों, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक छोटी सी गलती आपको एग्ज़ाम से डिस्क्वालीफाइड कर सकती है। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखिएगा और समझिएगा किस तरह से हम लोगों को एग्जाम में O M R sheet fill up करनी है, क्योंकि यहाँ से दोस्तों हज़ारों विद्यार्थी फेल होकर बाहर निकलते हैं। दोस्तों, ऐसा आप लोगों के साथ ना हो तो आप लोग ये वीडियो तीन चार मिनट की वीडियो रहने वाली है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और अंत तक इस वीडियो को आप लोग देखेंगे और आपको सौ प्रतिशत सफलता मिलेगी। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहले दोस्तों, जैसे कि आप लोग स्लाइड देख रहे होंगे कि वीडियो को आपको पूरा ही देखना है, तब जाकर आप लोगों को पूरा समझ में आएगा। छोटी सी गलती और बड़ा पछतावा, ऐसा आप लोगों के साथ ना हो। देखिए, सबसे पहले देखिएगा, मैं आप लोगों को बता दूँ क्या-क्या गलतियाँ एग्जाम में होती हैं जो अक्सर हम लोग करते हैं और घर आकर हम लोग चेक करते हैं OMR sheet को, तो हम लोगों का थोड़ा दिमाग का फ्यूज उड़ जाता है। तो ये चीज़ें हम लोग समझने वाले हैं और आपको आपके एग्जाम के लिए पहले से ही गुड लक। ठीक है, देखिए दोस्तों, पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, OMR sheet दिखा देता हूँ। इसके बाद मैं आपको पुराना पेपर भी दिखाऊंगा किस तरह से हम लोगों को करना है। और देखिएगा, जो सी टेट है आजीवन इसकी वैलिडिटी है और जब से आजीवन की घोषणा हुई है पहला पेपर ये होने वाला है, है ना। पढ़िएगा, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने सभी अभ्यर्थियों के लिए कोविड घोषणा पत्र लाना अनिवार्य है। तो दोस्तों, एग्जाम में अगर आप लोग जाएंगे तो सबसे पहले आप लोगों को जो आ, जब हम लोग जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करते हैं तो उससे पहले आप लोगों के लिए कोविड घोषणा पत्र निकलता है, तो उसको फिलअप कीजिएगा और साथ ले जाइएगा। अभ्यर्थियों को इस आशय का घोषणा पत्र अपने साथ रखना होगा कि उन्हें जुकाम, बुखार, सांस लेने में कोई समस्या आदि नहीं है। परीक्षा केंद्र में प्रवेश के समय पूछे जाने पर घोषणा पत्र दिखाना अनिवार्य होगा। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा शिक्षा परिषद एनसीटीई की ओर से सी टेट की वैधता आजीवन किए जाने के बाद पहली बार परीक्षा देने जा रही है। तो दोस्तों, ये चीज़ आप लोग लेकर जाएंगे और आप लोग एक पेन लेकर जाएंगे। मैं आपको बता दूं क्या क्या ले जाना है आपको। देखिएगा, एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड और आपको ले जाना है एक पेन। दोस्तों, पेन जो है वो दस रुपये वाला, यानी कि दोस्तों जो इसकी निब जो है वो थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए, ठीक है। और एक दोस्तों आपको ले जानी है आईडी, और हो सके तो अपना एक फ़ोटो भी रख लेना, वैसे माँगता नहीं है वैसे वहाँ पर, पर हो सके तो रख लेना। बेल्ट वगैरह जो भी आपके पास सामान रहता है, बेल्ट हो गया आपके पास, कोई कड़ा वगैरह हो गया, तो इन चीज़ों को, बेल्ट पर्स वगैरह, तो इन चीज़ों को दोस्तों आप लोग अपने साथ ना ले जाएं, या अगर आपका कोई साथी है जो कि आपके साथ गया है तो उसको सौंप दें सारी चीज़ें, ठीक है। और पेन दो लेकर जरूर जाएं दोस्तों, क्योंकि कभी-कभी एक पेन ख़राब भी हो सकता है, ठीक है। मोटी निब का पेन लेंगे, ब्लैक वाला, तो बहुत अच्छी बात रहेगी। देखिए सबसे पहले देखिएगा हम लोगों को OMR sheet कैसे फिलअप करनी है। मान लीजिएगा हम लोगों ने फर्स्ट लैंग्वेज में ली है आ, हिंदी, ठीक है, और सेकंड में हम लोगों ने क्या ली है, संस्कृत ली है, या सेकंड में हम लोगों ने इंग्लिश ली है। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग कैसा फिलअप करेंगे। या मान लो फर्स्ट लैंग्वेज में हमारी जो है इंग्लिश है और सेकंड में जहाँ हमारी है हिंदी है, तो हम लोग कैसे फिलअप करेंगे OMR sheet को, तो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले देखिए, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन जो होता है इसी में होता है। मैं आपको पहले पेपर दिखा दे रहा हूँ दोस्तों। जैसे कि आप लोग पेपर देख पा रहे होंगे, देखो परीक्षा पुस्तक संकेत यानी कि बुकलेट कोड, देखिए एक आपको ये फिलअप करना, कोड फिलअप करना है अपनी OMR sheet में। और यहाँ पर जो होता है आपका टेस्ट बुकलेट नंबर आता है छपा हुआ, ठीक है, ये आपका यहाँ पर आएगा लिखा हुआ, वो भी आपको जो है अपनी बुकलेट में यानी कि जो अपनी OMR sheet है उसमें फिलअप करना पड़ेगा। और दोस्तों जैसे आप लोगों की बुकलेट है या आपकी आई, और तो OMR sheet जो आप लोग देखेंगे, OMR sheet भी जो है ना बुकलेट में रखी हुई आती है, तो वो भी आपकी आई की ही होनी चाहिए। दोस्तों ये चीज़ आप लोग चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। और साथियों परीक्षा पुस्तिका जो पुस्तिका है उसकी संख्या आप लोगों को फिलअप करनी है, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा पा रहा हूँ यहाँ पर। तो ये तो देखिएगा यहाँ पर अपना नाम है, अनुक्रमांक है, तो ये चीज़ तो चलिएगा, ये तो आप लोग अपने साथ लेकर आ जाएंगे अपने घर पर, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। तो बाल विकास के देखिएगा तीस परसेंट आप लोगों के यहाँ से हो जाएंगे, ठीक है। तो शुरू के तीस परसेंट किसके होंगे, बाल विकास के होंगे, यानी कि सीडीपी के होंगे, ठीक है। इतना में कोई दिक्कत नहीं है, सबको समान है सीडीपी। फिर इसके बाद देखिएगा मैथ्स, मैथ्स भी आप लोगों को करना पड़ेगा, सबके लिए इम्पॉसिबल नहीं है किसी के लिए भी, मतलब कहने का मतलब ये होगा कि कोई भी दोस्तों इसको छोड़ेगा नहीं मैथ्स को, ठीक है। और मैथ्स के बाद जो आएगा आपका वो आएगा दोस्तों ईवीएस। क्या आएगा, ईवीएस। ईवीएस भी सभी के लिए कंपलसरी है, इसमें भी कोई व्यक्ति इसको छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। चलिए देखिएगा 90 नंबर तक तो कोई प्रॉब्लम हम लोगों को पड़ने वाली नहीं है, तो 90 नंबर तो हमारे यहाँ से होगा कंप्लीट। अब दोस्तों जो 60 नंबर हैं ये आपके बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं यहाँ से।
देखिएगा, अगर आप लोगों ने लैंग्वेज फर्स्ट में इंग्लिश को सेलेक्ट किया है, ध्यान दीजिए, लैंग्वेज फर्स्ट में आप लोगों ने इंग्लिश को सेलेक्ट किया है तो ही इस वाले पार्ट को आपको करना है। नाइन, ये जो पार्ट है आपका, ठीक है, 91 से लेकर 120 तक, वरना नहीं करना है। मान लीजिएगा आप लोगों ने ली है फर्स्ट लैंग्वेज आपकी हिंदी है, तो यहाँ पर देखिएगा इस तरह से लिखा हुआ होगा हिंदी में शुद्ध शुद्ध शब्दों में कि परीक्षार्थी ये वाला जो पोर्शन है 91 से नाइन, वन ट्वेंटी तक, तो तभी ये उत्तर दें अगर उन्होंने भाषा फर्स्ट का विकल्प हिंदी सेलेक्ट किया है। तो दोस्तों ये चीज़ें आप लोगों को ज़रूर देखनी है, क्योंकि पिछले साल भी काफ़ी सारे मैसेज मेरे साथ साथ में आए थे और आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट भी आए थे। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो है ना इसी चीज़ को कारण मतलब फेल हुए हैं, ठीक है, मैं कह सकता हूँ। तो चलिए इस, इसमें हम लोगों ने देखिए हिंदी को कवर कर लिया। हिंदी को कवर कहाँ तक किया हम लोगों ने, 120 तक हम लोगों ने यहाँ से कवर कर लिया। दोस्तों इसके बाद देखिए क्या करना हम लोगों को, 120 हो गया आपका, ठीक है। मैंने क्या बोला, हमने जो है ना फर्स्ट लैंग्वेज जो की है वो की है हिंदी, और सेकंड लैंग्वेज जो की है हम लोगों ने की है संस्कृत। संस्कृत दोस्तों संस्कृत के लिए आपको एक अलग से बुकलेट दी जाएगी, उसको आप लोग फिलअप करेंगे। अब चलिए हम लोग चलते हैं OMR sheet पर, कैसे हम लोगों को फिलअप करना है। दोस्तों थोड़ा सा भद्दा दिख रहा होगा बट कोई बात नहीं है। देखो यहाँ पर क्या है, बुकलेट नंबर, जो मैंने आप लोगों को बताया था कि बुकलेट नंबर लिखा हुआ आता है, तो वो आप लोगों को यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर भी दोस्तों मतलब यहाँ पर भी छपा हुआ आता है, लेकिन फिलअप कहाँ करना पड़ेगा आपको, यहाँ पर करना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि जो आपका मेन बुकलेट नंबर है ये आपको सबसे पहले आप लोगों को करना पड़ेगा रोल नंबर यहाँ पर, ठीक है। आप लोग क्या करेंगे, एक स्टार्टिंग में गोले मत भर देना, ध्यान रखिएगा, स्टार्टिंग में गोले मत भर देना। किस तरह से भरने आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों। जैसे आपका one two three four five six seven eight, मान लीजिएगा एट डिजिट का आपका जो है क्या है, रोल नंबर है। तो मान लीजिए एक है यहाँ से, तो आप लोग एक वाले को ही फिल करेंगे, ना कि दो वाले को, सिर्फ एक, एक गोले को फिलअप करेंगे। फिर उसके बाद जैसे मान लीजिए हमारा तीन है दूसरे नंबर पर, तो तीन को फिलअप करेंगे इस वाले को, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर देखिए दो है आपका, तो दूसरे को फिलअप किया है हमने, वन टू थ्री फोर, यहाँ पर फोर है तो हम लोगों ने फोर वाले को फिलअप किया है। तो इस तरह से हम लोग दोस्तों फिलअप करेंगे अपनी OMR sheet. और यहाँ पर सेकंड नंबर पर लिखा जाएगा आपका जो आपका मेन बुकलेट नंबर है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग फिलअप कीजिएगा और कोड आपको लैंग्वेज का दे देना है। मान लीजिए आपकी लैंग्वेज सेकंड जो है संस्कृत है, तो उसका जो है आपका जो दूसरी बुकलेट मिलेगी, ठीक है, उसका कोड आपको यहाँ पर फिलअप करना है। मान लीजिए आपकी पहली लैंग्वेज तो हिंदी है, दूसरी आपकी इंग्लिश है, तो इसमें मतलब आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अगर आप लोगों ने सेकंड लैंग्वेज कोई भी दूसरी ली है तो उसमें आप लोगों को फिलअप करना है, ठीक है, क्योंकि ये जो मेन रीजन है गलत हम लोग यहीं पर कर देते हैं, जो कि आपका देखो 120 तक यानी कि 90 तक तो हम लोग सही कर लेते हैं, इसके बाद 91 टू 120 तक ये जो पोर्शन रहता है 60 नंबर का, सबसे ज़्यादा गलतियां जो होती हैं वो यहीं से होती हैं। तो आप लोग इसको सुधार कीजिएगा। और आप लोग एग्जाम में जो है प्यारे साथियों, एग्जाम में क्या लेकर जाना आप लोगों को, एग्जाम में दो घंटा पहले जाना है, दो घंटा पहले जाना है, ठीक है। और अपना पैन, आधार कार्ड नंबर, मतलब आधार कार्ड ही लेना, नंबर क्या, और एडमिट कार्ड, और आप लोग देखिए मास्क ज़रूर लेकर जाइएगा, विदाउट मास्क आपकी एंट्री नहीं की जाएगी। तो मेरी कोशिश रहेगी दोस्तों आप लोगों को आ, पूरा समझ में आ ही गया होगा। अगर किसी को समझ में नहीं आया हो तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि मैं आप लोगों को पूरा आ, आपका जवाब दे सकूं, ठीक है। Thank you so much, bye bye.